नमस्कार, स्वागत है आपका mp news में और मैं हूँ आपके साथ दिव्या विजयवर्गीय। CM Shivraj Singh Chouhan अपनी जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रहे हैं और लंबा समय हो गया है जन आशीर्वाद यात्रा को प्रदेश भ्रमण करते हुए। ऐसे में ujjain से यात्रा की शुरुआत हुई थी। जनता का आशीर्वाद लेने के लिए CM Shivraj Singh Chouhan अपने काफिले के साथ में अलग-अलग क्षेत्रों में जाकर जनता का आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं। ऐसे में अब वो पहुँचे हैं कमलनाथ के गढ़ छिंदवाड़ा में, जहाँ पर किस तरीके की उनकी यात्रा का साथ जो है जनता ने दिया, पूरी जानकारी देने के लिए mp news के संवाददाता संदीप हमारे साथ जुड़ गए हैं। संदीप, जानना चाहेंगे आपसे, कमलनाथ के गढ़ में पहुँचे थे CM Shivraj Singh Chouhan, किस तरीके का नजारा वहाँ पर दिखाई दिया है?
जी हाँ दिव्या जी, मैं बताना चाहूँगा कि जन आशीर्वाद यात्रा का ये अंतिम पड़ाव है और अंतिम पड़ाव में मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan की ये यात्रा कमलनाथ के गढ़ छिंदवाड़ा में पहुँची है। तो जैसे ही सीएम शिवराज ने छिंदवाड़ा में दस्तक दी है तो तमाम कांग्रेस खेमे में जो है कि खलबली का माहौल मच गया, क्योंकि सीएम शिवराज ने जिस तरीके से वहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की और जिस तरीके से कांग्रेस के तमाम नेताओं पर उन्होंने आरोपों की बौछार की, अपने बयानों के सियासी तीर छोड़े, तो ऐसे में कांग्रेसी खेमे में खलबली का माहौल मच गया और एक तरीके से उन्होंने मीडिया से चर्चा के दौरान हर मुद्दे पर अपनी बात को बेबाकी से रखा और हर मोर्चे पर हर मोर्चे पर उन्हें दमदारी के साथ पूरे सवालों का जवाब दिया और कांग्रेस को तरह तरीके से घेरा।
जी जी, तो ऐसे में कमलनाथ के गढ़ में कितना उन्होंने अपनी छाप छोड़ी है वो तो जब चुनाव हो जाएँगे उसके बाद ही पता चलेगा कि जनता का कितना साथ शिवराज को मिला है। ऐसे में कहीं ना कहीं वहाँ पर जो है इमोशनल कार्ड भी खेला है CM Shivraj Singh Chouhan ने। इस तरीके की जानकारी भी मिल रही है कि किस तरीके से उन्होंने अपनी बात को जो है जनता के समक्ष रखा और कहीं ना कहीं जनता को साधने की कोशिश की है, ये भी आपसे जानना चाहेंगे।
जी हाँ, छिंदवाड़ा में जैसे ही उन्होंने अपनी जन आशीर्वाद यात्रा का आगाज़ किया और वहाँ पर यात्रा शुरू की, उससे पहले उन्होंने प्रेस वार्ता आयोजित की। ऐसे में कमलनाथ के गढ़ में विधानसभा चुनाव 2018 में सेंधमारी करने के लिए उन्होंने हर मुद्दे पर जो है अपने जवाब दिए और ऐसे में उन्होंने अपने आरोपों आरोप जब लगाना शुरू किए तो उन्होंने सबसे पहला मुद्दा उठाया डंपर कांड का, क्योंकि डंपर कांड पर उन्हें कल ही सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है और सुप्रीम कोर्ट ने सीधा डंपर कांड पर कांग्रेस के प्रवक्ता के के मिश्रा को निर्देश दिए थे कि अगर उन्हें लड़ाई लड़ना है तो वह कोर्ट में नहीं बल्कि चुनावी मैदान में लड़े। तो ऐसे में जैसे ही उन्हें सीएम शिवराज को इस डंपर कांड में राहत मिली तो उन्होंने कांग्रेस पर अपना हमला तेज कर दिया। तो उन्होंने ये ये बात वहाँ पर कही कि डंपर कांड में जिस तरीके से कांग्रेस ने उनके ऊपर आरोप लगाए और इस पूरे मामले में जिस तरीके से उनके परिवार को घसीटा गया है तो उनसे उनकी पत्नी काफ़ी व्यथित हो उठी थी। उन्होंने ये भी बताया कि पूरे डंपर कांड को लेकर उन्हें अपनी पत्नी को साधना सिंह को तीन दिन तक कन्विंस करना पड़ा है, यहाँ उन्हें समझाना पड़ा कि ये चुनावी मैदान है और यहाँ पर आरोप लगते रहते हैं, लेकिन ये हकीकत नहीं है। तो ऐसे में उन्होंने एक तरीके से ये पूरा अपनी घर की बातों को लेकर वो इमोशनल हो चुके, भावुक दिखाई दिए नजर आए और वहीं उन्होंने एस टी एस सी एक्ट के मुद्दे पर भी बेबाकी दिखाई और उन्होंने यहाँ पर हालांकि उन्होंने पूरा एक तरीके से ये तो नहीं कहा, लेकिन उन्होंने साफ तौर पर सवर्णों को साधने के लिए ये ज़रूर कहा है कि जांच के बिना गिरफ्तारी नहीं होगी एस टी एस सी एक्ट के तहत। तो कहीं ना कहीं ये एक बड़ा मुद्दा माना जा रहा है। और वहीं उन्होंने व्यापम कांड को लेकर भी कांग्रेस पर निशाना साधा और जो छिंदवाड़ा का विकास मॉडल है, छिंदवाड़ा का जिसे मॉडल, छिंदवाड़ा का मॉडल बताकर जिस तरीके से कमलनाथ अभी तक अब वाहवाही लूटता है, उस पर CM Shivraj ने एक तरीके से निशाना साधा और उन्होंने कहा है कि 2003 का मॉडल क्या था वह कमलनाथ पहले देखे, ये जो छिंदवाड़ा का मॉडल है ये कमलनाथ का नहीं है बल्कि भाजपा का मॉडल है। उन्होंने साफ तौर पर चुरहट की जो पत्थर का पत्थरबाजी की घटना हुई उस पर भी उन्होंने निशाना साधा और उन्होंने कहा है कि जो आज की राजनीति है वो कांग्रेस एक तरीके से कमर के नीचे वार कर रही है, पत्थर फिकवा रही है मुझ पर, मेरे आ, क्योंकि मैं गरीब गरीब किसान परिवार के घर में जन्म लिया है मैं, तो वह उस तरीके से उन्होंने तमाम तरीके आरोप लगाए और कहा कि मुझे आरोपों की चक्की में पीसा जा रहा है।
चलिए, तो यहाँ पर पूरी तरीके से इमोशनली इस पूरे मामले को लिया जा रहा है और एक तरीके से emotional card CM Shivraj Singh Chouhan ने फेंका है। किसान के बेटे हैं, गरीब परिवार से हैं और जहां वो पहुंचे थे, आम जनता के बीच में जब वो पहुंचे थे तो कुछ उसी अंदाज में CM Shivraj Singh Chouhan दिखाई दिए हैं। देखने वाली बात होगी जनता का कितना साथ मिलता है CM Shivraj Singh Chouhan की सरकार को। संदीप जी, पूरी जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आगे भी ताजा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए mp news. नमस्कार।